हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि फाइनल रोड टेस्ट आसानी से कैसे पास कर सकें। तो शुरू करने से पहले जिन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आगे पहुंचाएं जिससे कि और लोगों को भी बेनिफिट हो सके। इस वीडियो में मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट बताऊंगा कि आपको फाइनल रोड टेस्ट में क्या करना है। तो पॉइंट नंबर वन ये है कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप फाइनल टेस्ट में जाएं थोड़ा जल्दी चले जाइए, स्कूल पहुंचिए, थोड़ा फ्रेश हो जाइए, पानी पिए और करेक्ट टाइम पर रिपोर्ट कीजिए। आपको ध्यान रखना है कि आपको रिलैक्स रहना है और एक ड्राइवर की तरह गाड़ी चलाना है, ना कि एक स्टूडेंट की तरह चलाना है। तो ये तो हो गया पॉइंट नंबर वन। अब पॉइंट नंबर दो ये है कि जैसी आप गाड़ी में आते हो सबसे पहले अपना सीट एडजस्ट करिए, क्योंकि आपसे पहले जिन्होंने टेस्ट दिया होगा शायद ये उनकी सेटिंग्स होगी, तो इसलिए आपको अपने सेटिंग में लाने के लिए आपको सीट को आगे पीछे करना पड़ेगा, आपको बैक सीधा करना पड़ेगा। आगे पीछे करिए और चेक करिए कि आपके पैर और हाथ कंट्रोल में पहुंच सके। कंट्रोल यानी स्टीयरिंग या ब्रेक में सही से पहुंच जाएं, गियर सही से डाल सके। तो ये सब आपको चेक करना चाहिए। उसके बाद गाड़ी के शीशे यानी मिरर, जो सेंटर वाला रियर साइड का जो मिरर है उसको एडजस्ट करिए। इसको मैं आपको टिप्स बताता हूँ कि आपको एडजस्ट करना भी आना चाहिए, ठीक है। तो इससे पहले आपको अगर एडजस्ट करना नहीं आता है तो पहले से कुछ लोगों को मैंने देखा है कि वो लास्ट मोमेंट में एडजस्ट कर नहीं पाते और वो उनके कॉन्फिडेंस लेवल गिर जाता है। तो इसलिए आपको शीशा एडजस्ट करना आना चाहिए। लेफ्ट का शीशा एडजस्ट करिए, साइड का शीशा एडजस्ट करिए, सेंटर मिरर एडजस्ट करिए। और इसके बाद जो मेन चीज़ है, अपने सीट बेल्ट को पहनिए और चेक करिए कि सारे डोर क्लोज हो। और एक चीज़ और ध्यान रखना है, अगर आपके साथ और भी बंदे हैं गाड़ी चलाने के लिए, मतलब फाइनल टेस्ट रोड के लिए और भी बंदे हैं, तो उनको भी बोलो कि सीट बेल्ट पहने या चेक करो कि वो भी सीट बेल्ट पहने। मैंने ऐसे भी बंदे भी देखे हैं कि वो गाड़ी सही चलाया उन्होंने, मगर पीछे वाले बंदे ने सीट बेल्ट नहीं पहना तो वो फेल हो गया। तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो उसके बाद ये चेक करिए कि सारे दरवाजे बंद हो, इंडिकेटर डालते हुए, मिरर को चेक करते हुए, हेड चेक करते हुए, हैंड ब्रेक को रिलीज़ करना नहीं भूलना। हैंड ब्रेक कुछ बंदे क्या करते हैं, एक्सीलेटर दबाते हैं और हैंड ब्रेक रिलीज़ करना भूल जाते हैं। तो हैंड ब्रेक को रिलीज़ करो और आप गाड़ी को बढ़ाओ। एक और मैं आपको टिप इसमें देना चाहता हूँ कि आपको पहले से ही रूट के बारे में पता होता है। देखो फाइनल टेस्ट का जो रूट होता है वो जो एग्जामिनर है कौन से रोड पे ले जाएगा, तो ये आपको पहले से पता होना चाहिए। इसलिए जब आप क्लास लो ट्रैक्टर से पहले से पूछ लेना कि फाइनल टेस्ट रोड का जो रूट है वो उसमें मुझे गाड़ी चलवाओ, जिससे कि आपको पहले से ही पता चले कि हाँ भाई इस लेन में आपको गाड़ी रोकना है, राउंड अबाउट आएगा या यू टर्न आएगा, तो ऐसे इसका आपको आइडिया मिल सकता है। तो इंस्ट्रक्टर से पहले से ही आप पूछ लेना। तो अब आप गाड़ी के अंदर हो, आपने सब कुछ कर लिया है। तो सबसे पहले देखिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि आप स्कूल कॉम्पाउंड के अंदर ही होंगे, मतलब ड्राइविंग स्कूल के अंदर ही, अंदर से ही आप गाड़ी निकालोगे तो शायद आपको रास्ते में कोई पैदल जाने वाला मिल सकता है या कोई साइकिल मिल सकता है या दूसरी गाड़ी मिल सकती है, तो आपको उनको रास्ता देना है। जैसे स्कूल से बाहर निकलोगे, ये ज़रूरी नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आप स्कूल से बाहर निकलोगे तो स्टॉप लाइन होएगा। स्टॉप लाइन का मतलब आप समझते हो ना, ये देखिए ये स्टॉप लाइन है और या फिर स्टॉप साइन भी हो सकता है। तो आपको मेन रोड पे गाड़ी उतारने से पहले आपको ज़रूर स्टॉप साइन पे गाड़ी रोकना है या स्टॉप लाइन पे गाड़ी रोकना है, चेक करना है, चाहे रास्ता क्लियर भी है, मतलब ज़्यादा नहीं, दो सेकंड, एक दो सेकंड रोकिए और उसके बाद आप आगे जा सकते हैं। और हमेशा ध्यान रखना है कि नो एंट्री रोड पे आपको एंट्री नहीं करना है, ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ है। अब देखिए आप रोड पे आ गए हो, हमेशा एग्जामिनर के इंस्ट्रक्शन को सही से सुनिए और उसे फॉलो करिए, सामने देखिए, ऑब्जर्व करिए और आप जज करिए। जज करिए मतलब देखिए मैं इसका एक आपको एग्जांपल बताता हूँ, मैं इसमें आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ। जैसे कि आप गाड़ी चला रहे हो फाइनल रोड टेस्ट में, सामने एक गाड़ी खराब खड़ी है या वहाँ पर कुछ रोड पे काम चल रहा है, तो आप क्या करोगे? तो आपको जज करना होगा, देखो यार गाड़ी खराब है तो मैं लेन चेंज कर सकता हूँ या मैं ओवरटेक कर सकता हूँ, तो ये आपको अपने आप आना चाहिए, नहीं तो आप वहाँ पे खड़े थोड़े रहोगे। कुछ लोग क्या ब्रेक मार के उधर ही खड़े रहते हैं, नहीं, अगर रास्ता क्लियर है तो आप लेन चेंज या ओवरटेक करके जा सकते हो। अब देखिए आप रोड पे गाड़ी चलाते टाइम हमेशा स्पीड लिमिट का ध्यान रखना पड़ेगा। आपको ना ओवर स्पीड में गाड़ी चलाना है, ना कि और ना धीरे गाड़ी चलाना है। तो पहले से ही मैं आपको इसमें भी टिप्स दे देता हूँ। पहले से जब आप इंस्ट्रक्टर से पूछिए कि देखिए ये जो रूट का स्पीड कितना है, आपको पता होना चाहिए रोड का स्पीड क्या है, तो उसके हिसाब से गियर कैसे कंट्रोल करते हैं, कौन से गियर पे रखना है, कौन से स्पीड में जाना है, ये पहले से ही आप अपने इंस्ट्रक्टर से पूछ लेना। अब देखिए आप रोड पे जाते टाइम एग्जामिनर आपसे लेन चेंज करवा सकता है या राउंड अबाउट से लेफ्ट जाने के लिए, सीधे जाने के लिए, राइट जाने के लिए बोल सकता है, या आपसे यू टर्न करवा सकता है। तो आपको पहले से पता होना चाहिए कि राउंड अबाउट पे कैसे जाना है, कैसे एंट्री करना है, कैसे बाहर निकलना है, यू टर्न कर, क्या करना है, कैसे करना है, इशारा कौन सा डालना है, ये आपको पता होना चाहिए। लेन चेंज करना आना चाहिए, ओवरटेक करना आपको पहले से ही आना चाहिए। अब इसमें सबसे जो कॉमन चीज़ है वो आपको एग्जामिनर जो है आपको लेन चेंज करने के लिए बोल सकते हैं। तो आपको क्या करना है, लेन चेंज करते टाइम आपको रूल फॉलो करना है। आपको क्या करना चाहिए, आपको इंडिकेटर डालना चाहिए, शीशे देखिए। इंडिकेटर हम क्यों डालते हैं, जिससे कि और लोगों को पता चले हाँ भाई आप लेन चेंज करने वाले हो, तो इंडिकेटर डालिए।
शीशे देखिए, कौन से शीशे, सेंटर मिरर देखिए, पीछे के गाड़ी को भी ध्यान रखना होता है। जिस तरफ आप लेन चेंज करने वाले हो उस तरफ का शीशा भी देखिए, और अगर महफूज होते हुए अपने स्पीड को बढ़ाते हुए लेन चेंज करिए। तो इसकी आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए, लेन चेंज कैसे प्रॉपर करते हैं। और हमेशा ध्यान रखना, एग्जामिनर को दिखाओ कि हाँ भाई मैं हेड चेक कर रहा हूँ। हेड चेक बहुत ज़रूरी चीज़ है। हेड चेक का मतलब क्या होता है, आपको ब्लाइंड स्पॉट को देखने के लिए, साइड की गाड़ियाँ शीशे में दिखाई नहीं देती, इसलिए हमें हेड चेक करना बहुत ज़रूरी है। तो आपको दिखाना है कि हाँ भाई मैं हेड चेक कर रहा हूँ। कुछ बंदे इसलिए फेल होते हैं क्योंकि वो प्रॉपर हेड चेक नहीं करते हैं, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए, अब राउंड अबाउट, अब बाई चांस आपके रोड पे राउंड अबाउट पड़ता है तो एग्जामिनर आपसे बोल सकता है हाँ लेफ्ट जाओ या सीधा जाओ। तो आपको पहले से ही पता होना चाहिए कि हाँ मुझे कौन से लेन में, पहले से करेक्ट लेन पे आ जाओ। अगर गाड़ी अंदर है, राउंड अबाउट के गाड़ी अंदर है, तो आपको स्टॉप लाइन पे गाड़ी को रोकना है और एंट्री करते टाइम आपको कौन सा इंडिकेटर डालना है ये पता होना चाहिए, कौन से लेन में एग्जिट करना है ये भी आपको पता होना चाहिए। और इंस्ट्रक्टर से पूछिए कि गियर कैसे डालते हैं, कौन से गियर में रखना है, और गाड़ी को कभी भी स्टॉप नहीं करना है। तो अब आपको पॉइंट्स सारे मैंने मोस्टली सारे पॉइंट मैंने कवर कर लिए हैं। अब मैं आपकी गलतियां बताता हूं, जैसे कि फाइनल के रोड टेस्ट में लोग फेल कैसे हो जाते हैं। सबसे पहले लेन चेंजिंग में वो फेल होते हैं, उनको लेन चेंज करना नहीं आता, तो इसलिए आपको लेन चेंजिंग आपको प्रॉपर तरीके से आना चाहिए। दूसरा है, दूसरे गाड़ियों से ज़्यादा फासला नहीं देते, मतलब जो टू सेकंड का फासला होता है या तीन सेकंड का फासला जो होता है, मतलब सामने वाला गाड़ी और आपके गाड़ी के बीच में एक महफूज फासला होना चाहिए, सेफ डिस्टेंस होना चाहिए, इसका ध्यान रखना है। और अननेसेसरी मतलब बिना किसी वजह अपने स्पीड को बढ़ाना या कम करना या गाड़ी को रोक रोकना, इससे भी बंदे फेल होते हैं। हेड चेक नहीं करने से भी फेल होते हैं, ये भी गलतियां हैं। या जल्दी से मोड़ लेना, या फिर जल्दी से सिग्नल डालना, या लेट सिग्नल डालना, या सिग्नल नहीं डालना, इससे भी बंदे फेल होते हैं। और सीट बेल्ट का तो मैंने आपको बता दिया, सीट बेल्ट ज़रूर पहनना है और पीछे वाले लोगों को भी पहनाना है, मतलब अगर कोई आपके साथ गाड़ी चला रहा है फाइनल टेस्ट के लिए तो उनको भी बोलना है सीट बेल्ट पहनना है। अगला है स्पीड लिमिट के बारे में पता होना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, पहले से ही आपको स्पीड लिमिट पता करके रखना है कि यहाँ का स्पीड लिमिट क्या है, और ना ज़्यादा ज़ोर से ब्रेक मारना है या स्लो ब्रेकिंग मारना है, इसका भी आपको ध्यान रखना। गाड़ी बंद नहीं होना चाहिए। और ओवरटेक करते टाइम रेस्ट्रिक्टेड एरिया, मतलब जहाँ पे ओवरटेक करना मना है उधर ओवरटेक नहीं करना है आपको। और जब ओवरटेक करोगे तो आपको रूल का फॉलो करना है, सामने गाड़ी देखिए और आपको इंडिकेटर डालना है, शीशे देखने हैं, हेड चेक करना है और आपको सही लेन पे आना है। और गियर का यूज़, अगर आपका मैनुअल गाड़ी है तो गियर के बारे में आपको पता होना चाहिए, करेक्ट गियर डालना चाहिए। जब गियर चेंज करते टाइम आपको ध्यान रखना चाहिए, गाड़ी रुकने का खतरा होता है तो वो गाड़ी रुकना नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप फेल हो सकते। सो, अब अभी आपको एक आइडिया मिल गया होगा रोड टेस्ट के ऊपर। तो ये तो मेरा एक ऑब्जर्वेशन है, तो ये मैंने कुछ टिप्स आपको इधर बताएं, आपको इससे मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इससे बहुत मदद मिलेगी। तो जिन लोगों ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। तो अगर आपको भी कुछ बोलना है या आपका कुछ एक्सपीरियंस है फाइनल रोड टेस्ट के बारे में तो आप कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि जो लाइसेंस लेने वाले लोग हैं उनको फ़ायदा मिल सके। Thank you for watching this video.